थोड़ा घर से बाहर निकलना चाहिए सुबह के टाइम में 24 घंटे घरेलू काम में और बिज़नेस के काम में, दुकान के काम में बिज़ी नहीं रहना चाहिए। घरेलू मैटर तो ऐसे ही चलता रहेगा। कुदरत काफ़ी अच्छा आनंद दे रही है, काफ़ी हरियाली है, तो इससे अच्छी वाइब्रेशंस मिलेंगी। चलो आज बात करते हैं अपने टॉपिक के बारे में। नमस्ते, मैं Pawan yadav. आज बात करते हैं फ्लैशिंग के बारे में। फ्लैशिंग क्या होती है? आप कभी-कभी सोचते हैं हमारी मदद तो हो ही नहीं रही है। भाई मतलब मदद, मदद तो आपकी हो ही रही है, कैसे हो रही है वो आपको पता नहीं है। आपने कभी-कभी देखा होगा कि सुबह के टाइम में कोई सपना आता है और कुछ सेकंड के लिए वो सपना आता है, कोई गुरु महाराज, कोई शक्ति, कोई देवी देवता या फिर कोई आदमी, आपको क्या होता है परछाई सी दिखाई देती है और कुछ कह के चले जाते हैं। सुबह के टाइम में ऐसा ज़्यादा होता है। और दिन के टाइम में कभी आप ड्यूटी पे जाते हैं या किसी से बात करते हैं या किसी के साथ में बैठे हुए हैं, किसी के साथ रेस्टोरेंट में बैठे हुए हैं या किसी से रिश्ते नाते निभाने हैं आपको, जब आप सामने बैठे हुए होते हैं तो आपके दिमाग में से एक चौंध निकल जाती है, कोई एनर्जी, कोई शक्ति, कोई बात आपके दिमाग में से फटाक से निकल जाती है और वो आपको ये कहना चाहती है कि इस आदमी से दूर हो जाए, इसके पास गलत एनर्जी है, इससे इम्प्रेस नहीं होना है और इससे गैप मेंटेन करके रखना चाहिए, इससे आपको शरीर में कोई कष्ट हो सकते हैं, कोई बीमारी बन सकती है, घर में कोई समस्या आ सकती है। तो ऐसी फ्लैशिंग हो सकती है या आपका पूरा जन्म या अगला जन्म भी बेकार हो सकता है। तो वो फ्लैशिंग आपको बुरी संगत से, बुरी एनर्जी से, बुरे आदमियों से बचाने के लिए आती है। और आपको कभी-कभी सुबह के टाइम भी ये फ्लैशिंग आती है कि भाई आप थोड़ा सावधान होके रहो, आपके साथ कुछ अच्छा, कुछ अच्छा भी हो सकता है या कुछ बुरा भी हो सकता है और कोई बात कह के चले जाते हैं। लेकिन ऐसी फ्लैशिंग कुछ मिनी सेकंड के लिए आती है, कोई सपने कह लो, लेकिन हमारा दिमाग उसको झुठला देता है। हमारा दिमाग क्या कहता है, अरे ये तो सपना था, इस पे क्या ध्यान देना है। आपका दिमाग आपसे झूठ बोल रहा है। जो फ्लैशिंग होती है वो सच्ची होती है, बल्कि आपका दिमाग ज़्यादा या हमारा दिमाग ज़्यादा चतुराई का प्रयोग करता है और उस फ्लैशिंग को झुटला देता है। जैसे मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे बता-, बताता हूँ, आप किसी शादी में गए हुए हैं और बहुत से आदमी वहाँ नाच रहे होते हैं, तभी आपके दिमाग में एक चौंध आएगी कि ये सब दुर्गति को प्राप्त होने वाले हैं, इनका जो अगला जन्म है, कुछ लोग अभी मरने वाले हैं कुछ दिन के बाद में, और कुछ लोग को हार्ट अटैक आने वाला है, कुछ लोग <clears throat> किसी दुर्गति या बुरे जन्म में जाने वाले हैं जो कि कीड़े मकोड़े का या फिर लाखों ज-, जन्मों तक किसी पेड़ पौधे में बने रह सकते हैं। तो कहने का मतलब है फ्लैशिंग इतनी लंबी चौड़ी नहीं आती है, फ्लैशिंग इतनी ही आती है कि आप इन आदमियों से गैप मेंटेन करो, इनसे दूर रहो, ये दुर्गति को प्राप्त हो सकते हैं और आप इनके साथ में आप भी दुर्गति को जा सकते हैं। तो इस टाइप की फ्लैशिंग आती है और सुबह के टाइम पे भी ये फ्लैशिंग आती है। अरे फ्लैशिंग आती क्या है, पहले तो ये फ्लैशिंग समझो क्या होती क्या है। ये फ्लैशिंग शक्ति होती है जो कि उस पार ब्रह्म, जिसे परमात्मा कहते हैं, भगवान कहते हैं, जिसे गुरु महाराज कहते हैं, वो एक आम आदमी भी हो सकते हैं या वो परमात्मा भी हो सकते हैं, तो उनकी तरफ से फ्लैशिंग आती है। और ये फ्लैशिंग उनको ज़्यादा आती है जो पुण्य आत्माएं होती हैं, उनके साथ में बार बार फ्लैशिंग आती हैं। जिसने अच्छे कर्म किए हैं, जिन पे किसी गुरु महाराज की, किसी सिद्ध आत्मा की या परमात्मा की जिन पे निगाहें हो जाती हैं, उनके दिमाग में बार बार कोई फ्लैशिंग आती है, कोई शक्ति आती है और चकाचौंध होके आपके दिमाग में गूंज के वो चली जाती है। कुछ सेकंड के लिए गुंजन होती है, फिर आपका दिमाग क्या कहता है, नहीं ऐसे कुछ नहीं है, ये जो बात आई थी ऐसे ही दिमाग में कोई आ गई, और फिर आपका दिमाग उस पर ध्यान नहीं देता, चतुराई का प्रयोग ज़्यादा करते हैं। फ्लैशिंग पे ध्यान देना चाहिए। वैसे तो सपने आते रहते हैं, सभी सपनों पे ध्यान नहीं देना चाहिए, लेकिन सुबह के टाइम पे कभी-कभी फ्लैशिंग हो जाती है। ये फ्लैशिंग जो आप ने जो पुण्य कर्म किए हैं उसकी वजह से क्या होता है, कुछ पुण्य आत्माएं होती हैं, सिद्ध आत्माएं होती हैं, परमात्मा होते हैं, वो आपकी मदद कर रहे हैं। आपको बुरी संगत से, बुरे शक्तियों से, जिन आदमियों के अंदर बुरी शक्तियां हैं, कुछ भूत प्रेत भी जन्म ले लेते हैं आपके अड़ोस पड़ोस में, तो उनसे बचाने के लिए आपके दिमाग में बार बार फ्लैश होगा कि इन चीज़ों से बच के रहो, दूर हो जा, अलग हो जा, राम भजन कर। ऐसी फ्लैशिंग बार बार आती है और कुछ सेकंड के लिए आती है। तो वो सिर्फ इसीलिए आ रही है कि आपने कोई ना कोई पिछले जो कर्म हैं आपके बहुत अच्छे कर्म रहे हुए हैं। इन फ्लैशिंग को झूठा नहीं समझना चाहिए, आपका दिमाग इन्हें झुटलाने की कोशिश करेगा और इस फ्लैशिंग के रास्ते पे चलना चाहिए। जैसे जैसे फ्लैशिंग आ रही है इस रास्ते पे धीरे धीरे चलने की कोशिश करना चाहिए। एकदम तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, लेकिन इन फ्लैशिंग को बिल्कुल झूठा नहीं समझना चाहिए। चाहे वो फ्लैशिंग आपके सोते टाइम आए और वो या जागते टाइम आए या किसी रेस्टोरेंट में आप किसी से बात कर रहे हैं तब ये फ्लैशिंग आए, तो ये फ्लैशिंग सिर्फ यही कहना चाहती हैं कि आपका आस पड़ोस है, इन पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए, इनसे ज़्यादा इम्प्रेस नहीं होना चाहिए और धीरे धीरे इनसे अलग होने की कोशिश करनी चाहिए और राम भजन करने चाहिए। तो इस तरीके की फ्लैशिंग आती है। और कई बार तो फ्लैशिंग ऐसी आती है कि आपका दिमाग बिल्कुल शांत हो जाता है। ऐसी फ्लैशिंग कई बार आती है कि आपको बिल्कुल बहुत शांति का अनुभव होता है, लेकिन अभी वो कुछ मिनी सेकंड के लिए हो रहा है। वो धीरे धीरे आप इस पे ध्यान दोगे तो वो शांति का अनुभव और वो फ्लैशिंग बढ़ती चली जाएगी। वो शांति पहले कुछ मिनी सेकंड के लिए रहेगी, फिर पाँच मिनट के लिए, फिर एक घंटे लग, फिर दस दस दिन तक, फिर महीने तक और फिर कई कई सालों तक वो शांति और हमेशा के लिए भी बनी रह सकती है। तो फ्लैशिंग जो होती है वो शांति की भी हो सकती है और फ्लैशिंग वो आपको सचेत करने के लिए भी हो सकती है। फ्लैशिंग सोते टाइम भी आ सकती है। जो फ्लैशिंग होती है, जो शक्ति होती है, वो आपको किसी से बात कर रहे हैं तब भी वो फ्लैशिंग आ, आ सकती है। आप किसी से के साथ शराब पी रहे हैं तब भी वो फ्लैशिंग आ सकती है। किसी रिश्तेदार से बात कर रहे हैं तब भी वो फ्लैशिंग आ सकती है। वो फ्लैशिंग किसी टाइम भी आ सकती है, सोते जागते टाइम या काम करते टाइम। फ्लैशिंग पे ध्यान देना चाहिए। चकाचौंध होगी, उससे जो शक्ति होगी फ्लैशिंग की, उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा तेज़ होती है। उसकी स्पीड बिजली से भी ज़्यादा तेज़ होती है। वो फ्लैशिंग ऐसी होती है जैसे आप आसमान में बिजली चमक रही है तो बिजली चमकती और गायब हो जाती है, तो इसी टाइप की वो फ्लैशिंग होती है। दिमाग में कोई बात आती है और वो कुछ कह के चली जाती है और आपको बस थोड़ा सा कुछ एहसास होता है कि कोई शक्ति, कोई एनर्जी, कोई दिमाग में मेरे बात गूंजी थी और वो चली गई। तो सिर्फ इसकी पहचान यही है, वो कुछ सेकंड के लिए आएगी और आपको सचेत करके निकल जाएगी। तो उस परमात्मा की और गुरु महाराज की ये आप पे मेहरबानी या हम पे मेहरबानी समझो जो ये फ्लैशिंग कर रहे हैं और आपको गलत रास्ते से या फ्यूचर में कुछ गलत होने वाला है उससे बचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो आप अच्छे रास्ते पे और उस फ्लैशिंग के रास्ते पे चलने की कोशिश करेंगे तो, और इसको झूठा भी नहीं समझेंगे। और इसका कैसे ये विज्ञान काम करता है अभी इतना डिटेल में नहीं बता सकते। आगे ये एनर्जी होती हैं, ये शक्तियाँ कैसे काम करती हैं परमात्मा की और गुरु महाराजों की, तो इसके बारे में आगे बात करेंगे। तो आज के लिए काफ़ी होगा। धीरे धीरे सहज सहज आप डीपली चले जाओगे और आपको पूरी साइंस और विज्ञान प्राप्त होगा। धन्यवाद आज के लिए।